हेलो डियर, आपका इस वीडियो के अंदर बहुत बहुत वेलकम है भाई। इस वीडियो के अंदर मैं जो सीरियस aspirants हैं, जो सीरियसली मेहनत कर रहे हैं, उनके लिए एक ज़रूरी बात जो है वो पॉइंट आउट करूँगा। आपने इस बात को ध्यान से समझना है और इसके अकॉर्डिंग एक्ट करना है अगले कुछ दिन, जब तक आपका पेपर नहीं हो जाता। यानी कि जब आपका पेपर है उससे दस दिन पहले एटलीस्ट आपने इस बात का ध्यान रखना है। जिन बच्चों का पेपर लेट है वो जब उनका पेपर है उससे दस दिन पहले इन, इस बात का ध्यान रख लेंगे। छोटी सी बात है, टेंशन मत लो कि पहले क्यों नहीं बताई, ठीक है। तो हमने इस बात का ध्यान रखना है कि we have to stop attempting mocks other than previous year papers. और अगर दूसरे मॉक्स हमें अटेम्प्ट भी करने हैं तो कौन से करने हैं वही मैं आपको बता दूंगा, ठीक है भाई। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, अगर आप ये बात नहीं मानोगे तो आपकी करी कराई मेहनत जो है वो ख़राब जा सकती है। क्योंकि जब हम पेपर में जाते हैं तो हम एक स्किल तैयार करके लेके जाते हैं अपनी। स्किल क्या है कि क्वेश्चन को पढ़ेंगे, हमने पहले नॉलेज ली है ना, बहुत सारे कंसेप्ट सीखे हैं, ठीक है, उनके ऊपर प्रैक्टिस करी है, उसके अपने अंदर उस कंसेप्ट्स में खुद को माहिर बनाया है और उसका बहुत सारा रिवीजन किया है ताकि वो कंसेप्ट हमें याद आ जाए। जी हाँ, तो अब क्या होगा कि आपकी उस स्किल को चेक किया जाएगा, अलग अलग क्वेश्चन होंगे। तो आपने कितनी स्किल डेवलप करी वो तो मैटर करती ही है कि आपके कितने मार्क्स आएंगे। जिसने ज़्यादा पढ़ाई करी है, जिसने ज़्यादा रिवीजन किया है, जिसने ज़्यादा प्रैक्टिस करी है, ऑफ कोर्स वो एज पर है। लेकिन एक और चीज़ है कि उस स्किल को शो करते हुए आपका जो माइंड सेट है वो कैसा है, यानी कि जितनी आपकी कैपेबिलिटी है, अगर आप उससे अंडर कॉन्फिडेंट हैं तो गंदा परफॉर्म करेंगे, ओवर कॉन्फिडेंट है तो भी गंदा परफॉर्म करेंगे, ठीक है। जितनी अपनी कैपेबिलिटी है उसको हम मैक्सिमाइज कर पाएँ, वही होता है ना बेस्ट। तो आपका माइंड सेट कैसा है उस दिन पेपर देते हुए? आपका माइंड सेट ये है कि यार पढ़ाई तो करी बट मेरे नंबर तो नहीं आएंगे। अगर इस माइंड सेट के साथ जाओगे तो ऑफकोर्स आप गंदा परफॉर्म करोगे, ठीक है। तो ये माइंड सेट कैसे ख़राब होता है, या फिर कॉन्फिडेंस ला लो। मान लो कोई आप ऐसा मॉक टेस्ट दे रहे हो जो अपने एग्ज़ाम के लेवल से इररिलेवेंट है, उसके लेवल से मैच नहीं खाता है या उसके लेवल से थोड़ा सा ज़्यादा डिफ़िकल्ट बना दिया गया है, तो बाय डिफ़ॉल्ट पेपर के पास अगर आपके मॉक्स के अंदर मार्क्स डाउन होंगे तो आपका कॉन्फिडेंस हिलेगा कि नहीं हिलेगा। और मॉक टेस्ट के ऊपर शक करने के बजाय आप सबसे पहले खुद पर शक करोगे। ह्यूमन नेचर है, हम खुद पर ही शक करेंगे कि मैं ही कमज़ोर हो गया हूँ क्या, है मैं मैं ही उतने अच्छे से अब चीज़ को अटेम्प्ट नहीं कर, कर पा रहा हूँ क्या, है ना। तो अगर आप डिफ़िकल्ट, ज़रूरत से ज़्यादा डिफ़िकल्ट मॉक टेस्ट देंगे या इरिलेवेंट मॉक टेस्ट देंगे तो आपके कॉन्फिडेंस को वो डाउन करेगा अननेसेसरीली।
और उसका इम्पैक्ट आपके पेपर में देखने को मिलेगा, क्योंकि स्किल तो ठीक ठाक आपने डेवलप कर ली है। अब आपका माइंडसेट तो इस तरफ है ना कि आप ये देख रहे हो यार नहीं वो बात नहीं रही, तो कोई क्वेश्चन आपको दिखेगा और, और मान लो वो क्वेश्चन है छोड़ने का, लेकिन आप तो खुद पर शक करे बैठे हो, आप ये सोचोगे क्वेश्चन तो ईजी होगा, मुझे ही समझ में नहीं आ रहा, मैं ही इसको फर्स्ट राउंड में अटैम्प्ट कर देता हूँ, तो गलत राउंड में गलत क्वेश्चन अटैम्प्ट कर दोगे अननेसेसरीली, ठीक है। तो हमें क्या करना है, देखो हमें प्रीवियस ईयर पेपर्स को एज ए मॉक टेस्ट देना है, ठीक है। अदरवाइज जो भी मॉक, अगर आप कॉन्फिडेंट एनफ हो तो आप किसी भी प्लेटफॉर्म का मॉक दे लो, लेकिन वो अपने जो पेपर हैं उसी की लाइन में होना चाहिए, वो रिलेवेंट होना चाहिए। अगर आपने देने भी हैं तो मैं इसकी बात कर रहा था, तो वो रिलेवेंट होना चाहिए, अपने प्रीवियस ईयर पेपर से बहुत ज़्यादा वेरी नहीं करना चाहिए, डिफ़िकल्टी में भी और नेचर में तो ऑफकोर्स वो क्वेश्चन करने ही जो हैं जो अपने एग्जाम में नहीं आ रहे, डिफ़िकल्टी में भी बहुत ज़्यादा वेरी नहीं करना चाहिए, भले ही वो क्वेश्चन हो जो अपने एग्जाम में आते हैं, ठीक है। अगर किसी बच्चे को ये लगता है कि अरे प्रीवियस ईयर पेपर तो आसान होते हैं, तो यही आसान आते हैं भाई, इसी में परफॉर्म करना होता है, देख लो इसमें अगर आप वहाँ पर परफॉर्म कर लोगे तो आ जाएगी आपकी बढ़िया रैंक, ठीक है। तो मेरी तरफ से क्या ओपिनियन रहेगा कि भाई या तो रिलेवेंट मॉक दो या फिर प्रीवियस ईयर पेपर ही दे दो, बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर हैं। और एक और बात बता दूं, ये नहीं है कि सिर्फ लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर पेपर दोगे, आप सबसे पहले लास्ट ईयर के दे दो, 2023 के दे दो, और आप सीजीएल और सीएचएसएल दोनों के मॉक टेस्ट दे सकते हो। इन दोनों को आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते एग्जाम में, एग्जामिनर नहीं डिफ्रेंशिएट करता तो आप क्यों करोगे। तो 2024 में हुआ सीएचएसएल दे सकते हो आप, उसकी शिफ्ट 2023 में हुए दे सकते हो, 2022 में हुए दे सकते हो, 2021 में हुए दे सकते हो, ये आप सारे दे सकते हो। सिर्फ इनकी डिफ़िकल्ट शिफ्ट छांट कर आप दे सकते हो। जो आए हुए पेपर हैं उसकी डिफ़िकल्ट शिफ्ट भी छांट कर दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअल में उसके ऊपर हमने स्ट्रेटेजी बनानी है, उसके ऊपर हमने जाकर अपनी स्किल जो है वो दिखानी है। तो इससे लास्ट के 9 दिन में मैं ये नहीं बोल रहा आप ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओगे, ओवर कॉन्फिडेंट तो आप तब होगे ना जब जो अपना पेपर आता है उससे आसान पेपर मैं आपको करने के लिए बोलूँ। मैं तो ये बोल रहा हूँ यार जो आ रहा है वो देख के जाओ। क्लियर है, बात समझ में आ गई। और एक और बात, कई बच्चों को लगता है कि जो लास्ट ईयर जो पेपर हुआ ना वैसा ही पेपर आएगा, तो एक बार इस चीज़ को लॉजिकली डिबंक करें। अगर आपको लग रहा है कि 2024 में जो पेपर आएगा वो 2023 जैसा ही आएगा, तो सेम लॉजिक अगर लगाएं तो 2023 में जो पेपर आया था वो 2022 जैसा ही आएगा, और 2022 में जो पेपर आया था वो 2021 जैसा ही आएगा, और 2021 में जो पेपर आया था वो 2020 जैसा ही आएगा। तो इसका मतलब 24 में जो पेपर आया था वो 20 जैसा ही आएगा, 24 में जो पेपर आया था वो 1999 जैसा ही आएगा।
तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, मान लो रिसेंट कोई एग्ज़ाम हुआ है तो उसके हिसाब से जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, उसके हिसाब से जो फ्रीक्वेंट क्वेश्चन है वो हमें करने चाहिए, बट अदरवाइज हमें तैयार हर एक चीज़ के लिए रहना चाहिए। ये नहीं है कि इसमें इक्वेशन के दो सवाल पूछे थे तो इसमें दो ही पूछेगा ना, हो सकता है इसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के तीन सवाल पूछ ले और इसमें एक भी ना पूछे, आप कुछ नहीं कर पाओगे एग्जामिनर का। तो, तो क्या इसमें तीन सवाल पूछे हैं तो क्या हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को इंपॉर्टेंस ना दें? मैं बोल रहा हूँ ये एक बोनस है, इसको इंपॉर्टेंस देंगे, बट ऐसा फिक्स माइंडसेट नहीं बनाएंगे कि ऐसा ही होगा सर आजकल तो ऐसा होता है ना, वो चीज़ों को स्लाइटली ऊपर नीचे करता रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम हर एक चीज़ के लिए तैयार रहें, उसके अकॉर्डिंग हम अपना डिसीजन लें, उसके अकॉर्डिंग हम पेपर को अटेम्प्ट करें। तो पिछले चार पाँच छः सात साल के अगर आप दोगे, जब से अपना टीसीएस आया है, जैसे उसका एक नेचर रहा है क्वेश्चंस का, तो टीसीएस जब से आया है तब के सारे पेपर अगर आप दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई नया पुराना नहीं है उन पेपर में से। तो बहुत सारे प्रीवियस ईयर पेपर पड़े हैं जो आप दे सकते हो। ठीक है भाई, क्लियर है? तो मेनली ये वीडियो बनाई थी ये पॉइंट क्लियर करने के लिए, लेकिन एक और पॉइंट आपका मैं क्लियर कर दूंगा। और आगे बढ़ने से पहले एक और बात मैं आपको बता दूं कि एक सेकंड चैनल है जिसको हमने एक्टिव कर लिया है, E1 coaching center 2.0 इस नाम से। पहले इसका नाम भूतेश सर गाइडेंस क्लिप्स ऐसे मैंने रख रखा था, एज एन एक्स्ट्रा चैनल वैसे ही रख रखा था कि उस चैनल के ऊपर जब वीडियो गई हुई है तो मैं इसके ऊपर डाल दूँ, तुरंत बाद उस पर ना डालूँ, ये सोच के मैंने रखा था। लेकिन फ़िलहाल क्या किया, इसका नाम वापस से क्यों बदल लिया है, क्योंकि काफ़ी सारा ऐसा कंटेंट हो गया है जो अभी हम देने की सोच रहे हैं मैं और कमल सर, और दो चैनल हमें चाहिए वो कंटेंट रेगुलरली डालने के लिए। जैसे आप ये देख लो, जैसे Reasoning का जो मॉक वन है वो दूसरे चैनल पर गया था, इस मॉक टू को यहाँ पर डाला क्योंकि वहाँ पर Math की पड़ी हुई थी। और यहाँ पर जैसे अपने Quick Revision Batch की जो वीडियोज़ यहाँ पर मैंने डाली हैं, तो कई बच्चे इनको मांग रहे थे कि ये वाली वीडियो दे दो, ये वाली वीडियो दे दो, क्योंकि उनको पता ही नहीं कि इस चैनल के ऊपर ये पड़ चुकी हैं। ठीक है, और आगे फ़िलहाल आगे जैसे जैसे हम बढ़ेंगे इस चैनल के ऊपर और भी काफ़ी सारा कंटेंट डलेगा, क्योंकि काफ़ी कंटेंट जनरेट करने की सोच रहे हैं। तो अब ये चैनल इम्पोर्टेंट हो गया है, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको, इस चैनल का लिंक ऐसे सर्च करोगे तो मे भी आपको ना मिले, तो इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, इसे सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई, ठीक है, otherwise you will miss the content. और मैं क्या कर रहा हूँ, वीडियो मॉक, मतलब मैं भी और कमल सर भी वीडियो मॉक्स लेकर आ रहे हैं। वीडियो मॉक्स हम इस तरीके से नहीं लेकर आ रहे कि सिर्फ सॉल्यूशन करवा दिया आपको ना, फिर कोई फ़ायदा नहीं। ऐसे मॉक्स देखने का फ़ायदा नहीं है कि टीचर सिर्फ सॉल्यूशन करा दे अभी पेपर के पास। मैं स्ट्रेटजी जैसे आप अटेम्प्ट करोगे मैं वैसे ही अटेम्प्ट करता हूँ आपके सामने, ऐसे ही कमल सर अटेम्प्ट करते हैं, तो वो आपकी स्ट्रेटजी को बिल्ड करता है। हम आपस में आपको मतलब लाइव गाइड कर रहे हैं उसके अंदर, आप ये मान लो।
तो वो काफ़ी मदद करता है। और यही काम जो वीकली मॉक है उनके अंदर करते आए हैं, तो अगर आप पहले से फॉलो कर रहे हो तो आपकी स्ट्रेटेजी काफ़ी इंप्रूव हो गई होगी, मुझे कॉन्फिडेंस है। ये भी आप बताना नीचे कमेंट करके जिसकी स्ट्रेटेजी इंप्रूव हुई है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक तो मैं मैथ के वीडियो मॉक्स का लिंक दे दूंगा जो पहले भी डिस्कस हो चुके हैं और आगे भी डिस्कस करेंगे, अभी और भी काफ़ी सारे वीडियो मॉक डिस्कस करेंगे और सारे रिलेवेंट करेंगे। बिकॉज अगर मैं आपको ये प्रॉब्लम बता रहा हूँ तो मैं खुद ये प्रॉब्लम क्यों क्रिएट करूँगा, तो सारे रिलेवेंट बिल्कुल हूबहू पेपर डिस्कस करेंगे, क्योंकि वही करने ज़रूरी है, अब उसी के अंदर परफॉर्म करना है। ठीक है भाई, तो इस बात के ऊपर ध्यान देना। और दूसरा एक बच्चे का कमेंट आया था, ये बात इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ, वो बोल रहा था कि सर जब मैं टेक्स्ट बुक के ऊपर मॉक देता हूँ तो वहाँ पर हर एक क्वेश्चन का टाइम डिस्प्ले होता है और रियल एग्जाम में हर एक क्वेश्चन का टाइम डिस्प्ले नहीं होता है। इस क्वेश्चन के ऊपर आपने इतना टाइम ले लिया, मुझे पता नहीं इस बात में कितनी सच्चाई है, तो होता ही होएगा, टेक्स्ट बुक पे होता होएगा, वहाँ पर नहीं होता होएगा। तो अगर ये बात सच है तो आपने क्या करना है कि रियल एग्जाम में हर एक क्वेश्चन का टाइम डिस्प्ले नहीं होता तो कभी भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर उस क्वेश्चन के टाइम को मत देखो। क्यों? क्योंकि रियल एग्जाम में तो हमने अंदाज़ा ही लगाना पड़ेगा ना कि कितना टाइम मैंने इस क्वेश्चन को दे लिया, उस अंदाजे के ऊपर बेस्ड हम डिसीजन लेंगे। तो जो फैसिलिटी रियल एग्जाम में अपने नहीं है अवेलेबल उसको आप मत यूज़ करो। उसको अगर आपने यूज़ करना है तो जब आप एक बार मॉक दे लो तब उस टाइम को देखो, यार तब तो मेरे को लग रहा था मैंने कम ही टाइम दिया है और देखो मैंने तो पूरे तीन मिनट दे दिए। तो फिर आप ये चीज़ डेवलप कर पाओगे कि हाँ कई बार हमें पता नहीं लगता कब टाइम फ्लाई कर जाता है। बट साथ के साथ मत देखो, अगर जो मैं बात बोल रहा हूँ अगर ये सच है तो ठीक है, रहने दो उसको, मत देखो। किसी भी प्लेटफॉर्म पर मॉक दोगे तो मत देखो उसको, फ़ायदा नहीं है, फिर वो नुकसान कर रही है भाई। मान लो यहाँ पर आप कैलकुलेटर यूज़ कर रहे हो, एग्जाम में कैलकुलेटर है नहीं, तो फिर नुकसान हो गया ना उस फैसिलिटी का। ठीक है, तो दैट्स ऑल। इस वीडियो के अंदर मैं इतना ही कहना चाह रहा था। उम्मीद है कि ये चीज़ें क्लियर हुई होंगी आपके दिमाग में, वाकई में क्या इंपॉर्टेंस है इनकी वो आप समझ पाए होंगे। तो अगली वीडियो के अंदर मिलता हूँ भाई, बाय बाय, टेक केयर।